तो सबसे पहले आपको काइन मास्टर ओपन कर लेना है। काइन मास्टर ओपन करने के बाद आपको प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेना है। तो मैं प्लस के आइकन पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। उसके बाद आपको सोलह नौ सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो काइन मास्टर ओपन हो गया है, मैं सोलह नौ सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद आपको background के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं background के ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। फिर आप यहाँ से कोई भी कलर आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो बहुत सारे आपको background मिल जाएगा, या आप पहले से background अच्छे से डाउनलोड करके रखे हो उसको भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो काइन मास्टर में पहले से ही background आपको मिल जाता है। तो मैं यहाँ से कोई भी एक कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ, वाइट वाला। तो अभी आप देख सकते हो मैं वाइट background सेलेक्ट कर लिया हूँ, आपको भी कर लेना है। उसके बाद आपको लेयर के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। तो मैं लेयर के ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है लेयर के ऑप्शन पर। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो मैं इस पर क्लिक कर लिया हूँ। उसके बाद आपको मीडिया के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मीडियम के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। फिर आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। तो मैं यहाँ से अभी अपने फ़ोटो को ले लेता हूँ। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद मैं अपने फ़ोटो पर एक बार और क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद जो मेरा फ़ोटो है ये सेलेक्ट हो जाएगा। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो मैं इसको सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। उसके बाद साइड तरफ आपको बहुत सारे सेटिंग का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, जैसे कि आप देख सकते हो। तो आपको क्या करना है, क्रोमा की पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है क्रोमा की पर। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो मैं क्रोमा की पर क्लिक कर लिया हूँ। क्लिक करने के बाद मैं इसको इनेबल कर देता हूँ, आपको भी कर लेना है। इनेबल करने के बाद ये जो क्रोमा की है ये इनेबल हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हो। उसके बाद अभी आप देख सकते हो जो ग्रीन background था ये हट गया है और आपको अच्छे से और एडजस्ट कर देना है ताकि ग्रीन जो background है ये आपको दिखाई ना दे। आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो, जैसे कि अभी मैं कर दिया हूँ फिफ्टी फिफ्टी, तो आपको भी कर देना है। यहाँ से आपको अच्छे से एडजस्ट कर देना है ताकि आपके फ़ोटो पर जो ग्रीन background है ये किसी को दिखाई ना दे। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हो मैं अभी फिफ्टी फिफ्टी कर दूंगा ताकि जो ग्रीन background है ये दिखाई नहीं देगा। तो अभी आप देख सकते हो जो ग्रीन जो background है ये आपको दिखाई नहीं दे रहा है, ये हट गया है, रिमूव हो चुका है। उसके बाद ये कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, एरो का निशान आपको दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ, आपको भी कर लेना है। उसके बाद आप अपने फ़ोटो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप कहीं भी आप एडजस्ट कर सकते हो, कहीं भी किसी भी कोने पर आप एडजस्ट कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो इस photo को आप बड़े भी कर सकते हो और जो background में जो green screen आपको दिखाई नहीं दे रहा है ये हट गया है, रिमूव हो चुका है। उसके बाद ये कंप्लीट होने के बाद आपको एरो के निशान पर आपको क्लिक कर लेना है। तो जैसे कि मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ गया है। फिर यहाँ से आप इसके सात सौ पी पर रख सकते हो या चौबीस सिनेमा पर आप रख सकते हो, आप अपने हिसाब से रख सकते हो। उसके बाद आप अपने क्वालिटी आप यहाँ से कर सकते हो, कम ज़्यादा कर सकते हो। और ये कंप्लीट होने के बाद आपको एक्सपोर्ट पर क्लिक कर लेना है।